व्यूंट्स आप सभी कमारे इस यूट्यूब चैनल में स्वागत आप फेंस हम जो पढ़ रहे थे वह सैट से रेटेट कुछ कुछ पढ़ रहे थे हम क्वेश्टन नमबर टू इसमें पढ़ेंगे इस वीडियो में तो क्वेश्टन नमबर टू है हमारे पास करना है एक क्रोश बी इंटर्सेक्शन ची बराबर हमें प्रूब करना है एक क्रोश बी इंटर्सेक्शन ऐक्रोस ची तो फिर फिर से दिपान कर देता हूं Cartesian product किस तरह से define होता है अगर x and y are two set then x cross y जो इनका Cartesian product होगा यह Cartesian multiply कर साइन है friends तो यह जो होगा वो इस तरह से होगा x y where x belongs to x and y belongs to y तो इस तरह से Cartesian product define होता है अब हमने लेट xy belongs to a cross b intersection c हमने लिए सब्पोर कर लिया कि जो xy को इसके point है points को define कर रहा है a cross b intersection c को यहां से कह सकते हैं x belongs to a and y belongs to b intersection c तो यह b intersection y जो है वो belongs to b intersection c कर रहा intersection किस तरह से define होता है intersection का मतलब होता है friends यहां पर पढ़े हम यह और बी दो सेट है तो उनके जो यह intersection है वह कहता है जो y जो belongs करेगा यह में भी करेगा और बी में भी करेगा दोनों ब्लॉंग करेगा तो यहां से हम इसको define कर देंगे intersection को by belongs to b and y belongs to c यहां से यहां से हम लिख सकते हैं friends x belongs to a and y belongs to b and जो होगा x belongs to a and y belongs to c यह तरह से जो होंगे वह हमारे पास xy को देपान करें तो यहां से कह सकते हैं xy belongs to a cross b and xy belongs to a intersection c तो यहां पर जो यह एंड है यह हमारे पास आगए xy belongs to a cross b intersection a cross c तो यहां से हम कह सकते हैं कि जो xy यहां पर जो बिलॉंग कर रहा था वो यहां पर भी है तो यहां से हम कह सकते हैं a cross b intersection c पराबर a intersection a cross b intersection a intersection c